तो अब अगर यूएन नंबर एक्टिवेट करने के बाद भी UMANG APP पर आपको invalid uan number का एरर आता है, तब ऐसी कंडीशन में आपको परेशान नहीं होना है। इस वीडियो में मैंने आपको प्रूफ के साथ बता दिया है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे UMANG APP पर आने वाले invalid uan number के एरर के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। दोस्तों कुछ पीएफ मेंबर्स को UMANG APP पर invalid uan number का एक एरर आता है। अब UMANG APP पर यह एरर क्यों आता है, इस एरर के आने का रीज़न क्या है और इसका सॉल्यूशन क्या है, इसके बारे में मैंने बहुत ही पहले एक कंप्लीट वीडियो बना दिया है। उस वीडियो का लिंक आपको ऊपर आई बटन पर मिल जाएगा। उस वीडियो में मैंने invalid uan number के एरर को हटाने के तीन सॉल्यूशन बताए थे, जिसमें से एक सॉल्यूशन तो ये था कि अगर आपको UMANG APP पर invalid uan number का एरर आता है तब आप अपने यूएन नंबर एक्टिवेट कर लीजिए। अगर आप अपने यूएन नंबर एक्टिवेट कर लेंगे तब आपको UMANG APP पर invalid uan number का एरर नहीं आएगा। लेकिन अब यहाँ पर हुआ यह है कि पीएफ मेंबर्स ने अपना यूएन नंबर तो एक्टिवेट कर लिया है, इसके बावजूद भी उन्हें UMANG APP पर invalid uan number का ही एरर आ रहा है। इसके बारे में काफ़ी सारे पीएफ मेंबर्स ने मुझे INSTAGRAM पर मैसेज किए हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि यूएन नंबर एक्टिवेट करने के बाद भी UMANG APP पर invalid uan number का एरर क्यों आता है, इस एरर के आने का रीज़न क्या है और इसका सॉल्यूशन क्या है। तो अब बात करते हैं इसके सॉल्यूशन के बारे में। तो देखिए, अगर आपको पहले UMANG APP पर invalid uan number का एरर आ रहा था, पर अब आपने अपना यूएन नंबर एक्टिवेट कर लिया है, इसके बावजूद भी अभी भी आपको UMANG APP पर invalid uan number का एरर आ रहा है, तो इसका ये मतलब नहीं है कि यूएन नंबर एक्टिवेट करने से कोई फ़ायदा नहीं हुआ है, ऐसा नहीं है, बल्कि यूएन नंबर एक्टिवेट करके आपने अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर लिया है। अब आपके मन में यहाँ ये सवाल आया होगा कि अगर यूएन नंबर एक्टिवेट करने से हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है तो अभी भी ये एरर हमें क्यों आ रहा है। तो इसके पीछे एक ही रीज़न है और वो रीज़न ये है कि यूएन नंबर एक्टिवेट करने के छः घंटे के बाद ही UMANG APP के जरिए आप अपने पीएफ अकाउंट में लॉगिन कर पाएंगे। और यही एक सबसे बड़ा रीज़न है जिसके कारण यूएन नंबर एक्टिवेट करने के बाद भी UMANG APP पर invalid uan number का एरर आ रहा है। और ये बात मैं आपको ऐसे ही नहीं कह रहा हूँ, बल्कि ये लिखा हुआ है जिसे मैं अभी आपको दिखाता हूँ। तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, ये epfo की वेबसाइट पर अवेलेबल पीएफ मेंबर्स की पासबुक का होम पेज है। यहाँ से हम लॉगिन करके अपने पीएफ अकाउंट की पासबुक को देख सकते हैं। अब यहाँ पर आप साइड में कुछ इंस्ट्रक्शन देखेंगे, इसमें से सेकंड वाली लाइन को मैं आपको पढ़कर बताता हूँ। तो यहाँ पर लिखा है, passbook will be available after six hour of registration at unified member portal.
इसका मतलब ये है कि आप यूनिफाइड पोर्टल पर रजिस्टर करने के छः घंटे के बाद ही अपने पीएफ की पासबुक देख पाएंगे, यानी कि यूएन नंबर एक्टिवेट करने के छः घंटे के बाद ही आप अपनी पीएफ पासबुक देख पाएंगे। तो अब अगर यूएन नंबर एक्टिवेट करने के बाद भी UMANG APP पर आपको invalid uan number का एरर आता है, तब ऐसी कंडीशन में आपको परेशान नहीं होना है, बल्कि आपको इंतजार करना है। कुछ देर बाद में UMANG APP के जरिए आप अपने पीएफ अकाउंट में लॉगिन कर पाएंगे। अब कितनी देर आपको इंतजार करना है इस वीडियो में मैंने आपको प्रूफ के साथ बता दिया है। बाकी आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। उम्मीद करता हूं दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद में इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपको मिल चुका है। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी।